दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज मैं आपको hyderabadi boti बनाना बताऊंगी घर पे आसान तरीके से कि आप इसे किस तरह से बना सकते हैं, वो भी बहुत ही कम चीज़ों से और झटपट बनने वाली recipe है। तो दोस्तों, आज मैं आपको उसको बनाने का तरीका बताऊंगी। और दोस्तों, यहाँ पे मैंने आपको क्या कहते हैं इसको साफ़ करने का तरीका नहीं बताऊंगी, मैं नेक्स्ट वीडियो उसका बनाई हूँ कि आप इसे घर पे किस तरह साफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, मैंने लिया है pachauni, जो कि इसे अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया है। दोस्तों, इसको धोने का तरीका मैंने दूसरा वीडियो बनाया, अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे तो ऊपर दिए बटन पर क्लिक करके वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो आग यहाँ पे चूल्हे पे जल रही है। अब इसमें हम रख देंगे कोई पतीला। तो यहाँ पे मैंने भगोना रख दिया है। उसके बाद दोस्तों, इसमें हम डालेंगे पानी। तो इसमें हम एक लोटा जितना पानी भर देंगे। पानी डालने के बाद दोस्तों, अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी। अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच नमक। उसके बाद दोस्तों, ये जो pachauni है इसमें हम उबालेंगे। इससे क्या होता है दोस्तों, इससे स्मेल नहीं आता और इसका जो भी स्मेलपन होता है वो सब ख़त्म हो जाता है हल्दी और नमक से। तो इसे हल्दी और नमक से हम अच्छे से उबाल लेंगे। दोस्तों, इसे हम आधा घंटा कम से कम उबालेंगे, क्योंकि दोस्तों जल्दी से पकता नहीं है। तो इसे जितने देरी तक हम उबालेंगे उतना देरी में हल्का सा पक भी जाएगा और पकाते समय भी ये पक जाएगा। उसके बाद दोस्तों, मसाले में यहाँ पे सबसे पहले मैंने लहसुन और अदरक लिया है, इन दोनों का हम पेस्ट बना लेंगे ग्रेवी के लिए। गरम मसाले में यहाँ पे काली मिर्च, चक्रफूल, यहाँ पे दालचीनी का टुकड़ा, लौंग, बड़ी इलायची, जैत्री, यहाँ पे हरी इलायची और क्या कहते हैं जीरा एक चम्मच लिया है, इन सबको भी पीस लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम देख लेते हैं कि ये भप गया है कि नहीं pachauni. इसे खोल के चेक करेंगे हम। तो ये देखिए दोस्तों, pachauni बहुत ही अच्छे से उबल के तैयार हो गई है। इसे हम निकाल के अलग थाली में रख लेंगे। तो इसका सारा पानी हम छानते हुए निकाल लेंगे। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे दिए हुए लाल रंग के बटन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप ना भूलिएगा। तो इसे दोस्तों आराम से निकालेंगे, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा गर्म है। इसका पानी का छींटा अगर आपके ऊपर एक भी पड़ गया तो आप जल जाएंगे, इस बात का भी आप ज़रूर ध्यान रखना। उसके बाद दोस्तों निकालने के बाद हम क्या करेंगे कि कुछ प्याज है उसे हम बारीक कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्याज लिया है, उसे देख सकते हैं, इसे लंबा लंबा कट कर रहे हैं। दोस्तों इसे हम नॉर्मली सिंपल से ऊपर से ही ऐड करेंगे, ना ही तड़के में यूज करेंगे, ना ही वैसे ही। हम इसे जैसे मतलब इस pachauni को जो हम काट के रख रहे हैं इसे में हम डायरेक्ट ऐसे ऊपर से छौंकेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं pachauni को ठंडा होने के बाद कट कर लूँगी। आप इसे अपने मनपसंद हिसाब से कट करके तैयार कर सकते हैं कि आपको इसे किस तरह से काट के तैयार करना है। तो इसी तरह से दोस्तों हम एक एक करके सारी pachauni को काट के तैयार कर लेंगे। दोस्तों वैसे तो मैंने इसे बनाने का तरीका, साफ़ करने का तरीका, मैंने जैसे कि पहले का साफ़ करने का तरीका आपके साथ पहले शेयर किया है। तो दोस्तों अगर आपको नॉर्मली गांव के तरीके से इसे बनाना है तो उसकी भी recipe मैंने आपके साथ पहले ही शेयर किया। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे तो ऊपर दिए बटन पर क्लिक करके दोस्तों वीडियो आप देख सकते हैं कि इसे आप किस तरह से गाँव के तरीके से बना सकते हैं। नॉर्मल सिंपल सी recipe है। तो सारी pachauni को मैंने कट कर लिया। अब इसमें हम डालेंगे दोस्तों प्याज जो हमने बारीक कट करके रखा था। उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट हम ऐड कर देंगे। उसके बाद दोस्तों इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक या स्वाद अनुसार।
अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी का पाउडर। उसके बाद दोस्तों इसमें ऐड करेंगे धनिया का पाउडर दो बड़ा चम्मच। अब इसमें हम ऐड करेंगे लाल मिर्च तीखी वाली आधा चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच। उसके बाद दोस्तों हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे boti में। तो बहुत ही अच्छे से मिला देंगे। दोस्तों सिंपल सी recipe है, हैदराबादी है, बहुत ही अच्छी recipe है और बहुत टेस्टी बनती भी है, बहुत अच्छा स्वाद आता है इसका। तो चूल्हे पे आग मैंने इधर फिर से जला दिया है, फिर से बड़ा पतीला रखा है, उसमें डाला है सरसों का तेल। तेल इधर गर्म हो रहा है, इधर मैंने एक लिया सूती कपड़ा, उसमें मैंने कुछ खड़े मसाले रख लिया, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। जो बड़ी इलायची है दोस्तों उसे हम इस तरह से फाड़ देंगे, उसका जो अंदर का स्वाद है वो बाहर आ जाए अच्छे से, इसलिए इसे हम अच्छे से इस तरह से चीरा लगा के रखेंगे। तो आप देख सकते हैं कुछ खड़े मसाले की, जैसे आप देख सकते हैं जीरा, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, चक्र फूल है, जावित्री है, दालचीनी का टुकड़ा है और काली मिर्च है। ऐसे ही कुछ खड़े मसाले मैंने लिया है। तो इसे हम एक पोटली बना लेंगे। देखिए सूती कपड़े लेंगे, उसमें इस तरह से हम बांध देंगे। बांधने से दोस्तों मसाले उसमें ग्रेवी में मिलेंगे नहीं और ग्रेवी में टेस्ट अच्छा आ जाएगा। उसके बाद तेल गर्म हो गया है, तीन प्याज डाल देंगे बारीक कट करके और दो तेज़पत्ता। तो तड़कों को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे लाल होने तक। तड़कों को हम बहुत ही अच्छे से लाल करेंगे दोस्तों, से स्वाद और कलर बहुत ही अच्छा आता है। इसी तड़कों को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तड़का अच्छे से फ्राई हो गया है, अब इसमें हम डाल देंगे pachauni को। तो सारी pachauni इसी टाइम हम ऐड कर देंगे। ऐसे अच्छे से हम भूनेंगे तेल में। तो इसे हम डोलाते हुए भूनेंगे दोस्तों, इसमें पानी नहीं छूटेगा, तेल की वजह से ये लाल होगा, मसाले अच्छे से लाल हो जाएंगे। तो आप इसे चलाते रहिएगा, नहीं तो नीचे लगने लगेगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो जैसे अच्छे से यह फ्राई हो जाएगा वैसे इसमें हम दोस्तों डाल देंगे पानी। तो पानी आपको जितनी ज़रूरत है उस हिसाब से आप इसमें पानी को कम ज़्यादा भी आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जैसे कि दो लोटा जितना पानी डाला छोटे लोटे से। तो इतने पानी में बहुत ही अच्छे से पक के तैयार हो जाएगा। अगर क्या कहते हैं boti अच्छे से नहीं बफी है तो आप इसमें पानी ज़्यादा ऐड कर दें, इसे थोड़ा देर तक पकाएं तो ये अच्छे से पक के तैयार हो जाएगी। अब इसे हम दोस्तों क्या करेंगे कि जो खड़े मसाले रखे तो वो ऐड कर देंगे इसी में। पोटली हमने जो बनाया था उसी में ऐड कर देंगे। उसके बाद इसे ढक करके एक घंटा पूरा हम पकाएंगे। एक घंटे में दोस्तों ये परफेक्ट बन के तैयार हो जाएगी। तो boti को पकते हुए एक घंटा हो गया है, हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा कलर भी आया, इसका खुशबू बहुत ही अच्छा आ रहा है, मतलब ये परफेक्ट बन के तैयार हुआ, देखने से ही लग रहा है। तो ये देखिए दोस्तों, ये पका भी बहुत ही अच्छा है, आपको देखने से ही पता चल जा रहा होगा कितने अच्छे से पक के तैयार हुआ है, ये परफेक्ट पका है। अगर दोस्तों आपको लगता है कि ये नहीं पका है या भी इसे और हमें थिक करना है तो आप इसे दस मिनट और पका सकते हैं। तो अब इसे मैं उतार लूँगी चूल्हे पर से। उतारने के बाद दोस्तों इसमें हम ऐड कर देंगे हरा धनिया। तो यहाँ मैंने बारीक कट कर हरा धनिया रखा था, इसे ऐड कर देते हैं। करने के बाद इसे हम अच्छे से मिला देते हैं।
तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिला दिया है हरा धनिया को। दोस्तों ये जो पोटली है इसे हम निकाल के बाहर कर देंगे। अब इसका कोई काम नहीं इस ग्रेवी में। उसके बाद दोस्तों इसे हम अब ढक करके एक घंटे के लिए, आधा घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे, जैसे कि बहुत अच्छे इसका कलर आ जाए, इसका स्वाद आ जाए। अब इसे हम एक घंटे बाद सर्व करेंगे। तो एक घंटे बाद दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें कितने अच्छे से कलर दिख रहा है और बहुत ही टेस्टी ये बन के तैयार हुआ है। जितना अच्छा दिख रहा है दोस्तों इतना ही अच्छा इसका स्वाद भी था। तो दोस्तों इसे यहाँ पे मैंने सर्व कर ली प्लेट में। तो ये रहा hyderabadi boti, पूरी तरह से कंप्लीट है बनके। तो आप इसे रोटी चावल किसी के साथ भी खाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो दोस्तों आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में ज़रूर बताना।